नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Indi Times बिहार में। चल रही सियासी अटकलों के बीच यूट्यूबर Manish Kashyap ने भाजपा ज्वाइन कर ली है। वह अपनी मां के साथ दिल्ली पहुंचे थे, जहां उन्होंने भाजपा कार्यालय में Manoj Tiwari और संजय मयूख के सामने पार्टी की सदस्यता ग्रहण की। बीजेपी ज्वाइन करने के बाद Manish Kashyap ने कहा कि इन लोगों की वजह से ही मैं जेल से निकल पाया और मेरे जीवन के बुरे दिन खत्म हो पाए, इसलिए मैं भाजपा में शामिल हुआ। बिहार को मजबूत करना है। भाजपा के साथ मिलकर अब मैं बिहार को मजबूत करूंगा। यूट्यूबर Manish Kashyap के भाजपा में शामिल होने पर भाजपा नेता Manoj Tiwari ने कहा कि Manish Kashyap जैसा व्यक्ति जो जनता के सरोकार को उठाता है, वो भाजपा के साथ है। मैं मनीष को जानता हूं, वे गरीबों का भला चाहते हैं और गरीबों का भला करने के लिए वे पीएम मोदी के साथ जुड़े हैं। हम उनका बहुत ख्याल रखेंगे और सम्मान करेंगे। आखिर Manish Kashyap को जेल क्यों जाना पड़ा? बता दें कि Manish Kashyap फर्जी वीडियो जारी करने के मामले में जेल चले गए थे। दरअसल पटना पुलिस की विशेष आर्थिक अपराध इकाई ने उनके खिलाफ तमिलनाडु में बिहारी मजदूरों के खिलाफ जारी हिंसा का फर्जी वीडियो सोशल मीडिया पर फैलाने का आरोप लगाया था, जिसके बाद उनके खिलाफ एनएसए भी लगा दिया गया था। लेकिन अब सवाल यह उठता है कि इलेक्शन में अगर Manish Kashyap की जीत होती है तो आखिरकार क्या वह बिहार के लाल बनकर बिहार को प्रगति की तरफ ले जाएंगे? आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। तब तक के लिए धन्यवाद। चुनाव से जुड़ी सभी जानकारी के लिए Indi Times को सब्सक्राइब करें।